अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अपने YouTube channel pardomen पर आप सभी का एक बार और खैर मकदम करता हूं। और ये जो जगह है ये इस्लाम के एक बहुत बड़े पैगंबर अय्यूब अलैहिस्सलाम का मकबरा है। और हम लोग पिछले वीडियो में मैंने जैसे आप लोगों को उस मकबरे की ज़ियारत कराई थी, अब हम वहाँ से बाहर निकल के उस जगह पे जाने वाले हैं जहाँ पे उन जिस चश्मे की पानी से उनको शिफा मिला था। अब हम वहाँ के लिए निकल चुके हैं। ये जो इधर से रास्ता आ रहा है, इस रास्ते से हम लोग आए थे। अब उस ये मकबरा था और मकबरे के आगे हम लोग उस चश्मे के पास जाने वाले हैं। ये जो अरब का एक ट्रेडिशन है, यहाँ पे लोग ऊँट पालते हैं। और देखिए ये ऊँट, बहुत सारे ऊँट हैं इसके अंदर। अभी हम लोग थोड़े दूर में, थोड़े देर में पहुँचेंगे, ज़्यादा दूर है नहीं, जैसे दो तीन किलोमीटर ऐसे कुछ होगा। वैसे पैदल चल के भी दो किलोमीटर नीचे जाना है। कितना खूबसूरत सा घर था एक oman में, ऐसे घर बहुत सारे आपको मिलेंगे पहाड़ियों के बीच में, सिंगल सिंगल। अभी पार्किंग में हमने गाड़ी पार्क कर दी है। अब हम लोग गाड़ी से उतर के आ, उस जगह पे जाने वाले हैं। ये जो जगह जगह पे ये जो बनाया गया है, एक वेट मतलब रेस्ट करने के लिए बनाया गया है। और ये देखिए हमारे दोस्त लोग भी पीछे से आ रहे हैं और गाड़ी हमारी वहाँ ऊंचाई पे खड़ी है और हम लोग धीरे धीरे नीचे की तरफ जा रहे हैं। तो ये हम लोग ऐसे जाएंगे और उसकी स्टोरी भी बता दूं आप लोगों को, चश्मे की स्टोरी क्या है। जैसे अय्यूब अलैहिस्सलाम पर जब आजमाइशों का दौर गुजरा तो उन बहुत सारी परेशानियों को का उनको सामना करना पड़ा। और जैसे जैसे आगे कहाँ बात बढ़ी तो उनको एक बीमारी हो गई, कोढ़ जिसको बोलते हैं, उस तरह की बीमारी हो गई कुछ। तो उस बीमारी को को दूर करने के लिए मतलब इस इस, इस, इस कहानी की शुरुआत वहाँ से होती है कि एक बार फरिश्ते जो अल्लाह ताला से उनका मतलब किबरियाई बयान कर रहे थे कि वो बहुत शुक्र शुक्र अदा करते हैं अल्लाह, आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बोल रहे थे कि आपकी बहुत सारे शुक्र अदा करते हैं। अभी देखिए हम लोग चश्मे के पास पहुंच चुके हैं। यहाँ पे बहुत अच्छे से बना दिया गया है, लोग यहाँ पे नहाते भी हैं और यहाँ के पानी भी, यहाँ का पानी जो है लेके भी जाते हैं। और यहाँ अरब में वैसे ज़मीन से पानी निकलता नहीं है, बहुत मुश्किल है, बट मुश्किल से निकलता है। और वो भी निकलता भी है तो खारा पानी पीने लायक नहीं रहता है। मगर ये जो पानी है बिल्कुल ही मीठा है, मैंने भी टेस्ट किया है। और कोने से पानी निकलता है, जो कोना दिख रहा है वहाँ से। और ये पूरा जो बनाया गया है एक तालाब जैसा, उसमें लोग नहाते भी हैं। और ये देखिए धीरे धीरे यहाँ से आपको सामने दिख रहा है, देखिए ये पानी निकल रहा है। ऐसी ऐसी स्पीड से पानी यहाँ ऑटोमेटिकली इस अंदर से आता है, और किधर से आता है कुछ पता नहीं है, मतलब कैसा सोर्स क्या है आने का ये नहीं पता है, बट पानी ऑटोमेटिकली ऐसा आता ही रहता है। और इधर आगे भी एक थोड़ा छोटा सा सुराख कर दिया गया है, उधर से पानी निकलता रहता है, यानी कि ये पूरा पानी चलता ही रहता है। देखिए कोई आदमी है जो आ, पानी भर रहा है, वो हमारे दोस्त ही हैं।
वो पानी भर रहे हैं और एक ही हमारे दोस्त आ रहे हैं। अय्यूब अलैहिस्सलाम पर ऐसे मुश्किल के हालात जब चल रहे थे, उसी टाइम एक बार शैतान उनकी बीवी से मिलता है, एक तबीब बनकर, यानी एक हकीम के टाइप में मिलता है और उनको, उनकी बीवी बोलती है कि आप मेरे शौहर का इलाज कीजिए, तो वो राज़ी हो जाता है, मगर वो ये बोलता है कि अगर मैं ठीक कर दूंगा उनको, मैं आसानी से ठीक कर सकता हूँ, अगर मैं उनको ठीक करूँगा तो उनको बस ये बोलना होगा कि आपने मुझे ठीक किया है। तो वो आके अपने बी हस उनकी बीवी अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी अपने हस्बैंड से आके ये बात बोलती हैं, तो वो गुस्सा हो जाते हैं और वो बोलते हैं कि अगर मैं ठीक भी हो जाऊंगा तो मैं तुमको सौ कोड़े मारूंगा, क्योंकि तुम शैतान, वो शैतान था और तुम उसके बात में आ गई और तुम राज़ी हो गई कि हाँ वो ऐसा बोल देंगे। अभी जिस रास्ते से हम लोग गए थे उसके कुछ अपोजिट थो, छोटा सा रास्ता है, छोटा रास्ता है, बाकी वो लैडर से चढ़ना पड़ता है, मतलब सीढ़ियों से ऊपर चढ़ना पड़ता है, लोहे की सीढ़ी बना रखी है। अभी देखिए कितना नीचे है, यहाँ से ठीक हम लोग नीचे से आए हैं अभी चढ़ के, और अभी भी हम लोग ऊपर जा रहे हैं, हमारे दोस्त लोग आगे आगे जा रहे हैं, मैं सबसे उससे पीछे जा रहा हूँ, मतलब वहाँ जा रहा हूँ रास्ते में। जो आए थे हम उसके दूसरे दूसरे रास्ते से और अभी जा रहे हैं हम लोग दूसरे रास्ते से। उस शैतान से तो वो इलाज नहीं करवाते हैं, लेकिन एक बार ऐसा होता है कि उनका भाई उनसे मिलना आता है और वो बोलता है कि ज़रूर आपने अल्लाह ताला की नाफरमानी की होगी तभी आप पे ये अजाब आया है। तो इसके वजह से वो उनको अच्छा नहीं लगता है, उनको बुरा लगता है और वो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अब जो आजमाइशों का दौर वो वो ख़त्म होना चाहिए। तो उस दुआ के दौरान ही वो अपने पैर को ज़मीन पे मारते हैं, वहाँ से एक चश्मा जारी हो जाता है और उसी चश्मे के पानी में वो नहाते हैं और सेहतयाब और तंदुरुस्त हो जाते हैं। उसके बाद उनके फिर कई बच्चे भी होते हैं और चार पुश्तों को वो देखते देखते हुए 140 साल की उम्र में वो वफ़ात पाते हैं। तो ये थी अय्यूब अलैहिस्सलाम की सब्र और उनकी कहानी। तो अब हम लोग यहाँ से गाड़ी में बैठ के निकल चुके हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी से मैं विदा लेता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।